Hello friends, Indian talent YouTube में आपका स्वागत है। आज हम रेलवे ग्रुप डी का रिजल्ट जो 13 फरवरी को जारी होने वाला था, अब उसका रिजल्ट का डेट को टाल दिया गया है। अभी अभी रेलवे अधिकारी के द्वारा घोषणा की गई है फ्रेंड्स। तो इन सारे बातों को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगे इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स, ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो लेकर आते हैं आपके लिए यूट्यूब पर तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए फ्रेंड्स। तो चलते हैं, जो इसका अधिकारी ने घोषणा की कि जो रिजल्ट है तेरह फरवरी के बजाय अब सत्रह फरवरी के रिजल्ट आ जाएगा। इस इसका क्या कारण है, इन सारी बातों को डिस्कस करते हैं। आप देख सकते हैं कि एनडीटीवी के न्यूज़ में यहाँ पर दिया हुआ है कि ग्रुप डी रिजल्ट 2019 जानिए कब जारी होगा ग्रुप डी का रिजल्ट। आरआरबी अधिकारी ने कही ये बात है, क्या कही आरआरबी के अधिकारी ने, क्या, क्या बातें कही इसको देखते हैं। दिया हुआ है RB RRB group D result इंतजार खत्म होने वाला है। रेलवे के वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि अभी रिजल्ट जारी करने की कोई तारीख तय नहीं है, लेकिन रिजल्ट फरवरी के मध्य में जारी किया जा सकता है। यानी मध्य में मतलब सत्रह या सत्रह से बीस तारीख के बीच में आपका रिजल्ट क्या हो जा, जारी हो जाएगा। ये आज का जो पेपर है यहाँ आप देख सकते हैं, अपडेट फरवरी दो हज़ार बारह दो हज़ार उन्नीस यानी बारह फरवरी दो हज़ार उन्नीस को ये न्यूज़ निकला हुआ है। नेक्स्ट न्यूज़ दिया हुआ है, नेक्स्ट न्यूज़ दिया है, क्या दिया हुआ है इसको देख, देख सकते हैं। यानी मध्य फरवरी के हिसाब से रिजल्ट तेरह फरवरी के बाद किसी भी दिन जारी किया जा सकता है। यानी तेरह फरवरी कल के बाद किसी भी दिन आपका रिजल्ट जारी हो सकता है फ्रेंड्स। और खास बातें क्या है इसमें, जो न्यूज़ में क्या खास बात दी हुई है, रिजल्ट फरवरी के मध्य में जारी होगा। करीब 1.89 करोड़ लोगों ने परीक्षा के लिए आवेदन किया था और परीक्षा में 1.17 करोड़ उम्मीदवारों ने भाग लिया था। आप देख सकते हैं इस पेपर में क्या क्या दिया हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं, नई दिल्ली नई दिल्ली रेलवे भर्ती बोर्ड ग्रुप डी के पदों पर भर्ती परीक्षा के result RRB group D result फरवरी के मध्य में जारी करेगा। आरआरबी के एक वरिष्ठ अधिकारी ने एनडीटीवी को बताया ग्रुप डी का रिजल्ट फरवरी के मध्य जारी किया जाएगा। अभी रिजल्ट जारी करने के लिए कोई तारीख निर्धारित नहीं की गई है। जल्द ही रिजल्ट जारी होने की तारीख से संबंधित एक नोटिस सभी आरआरबी वेबसाइट पर जारी कर दिया जाएगा। हालांकि मीडिया में चल रही खबरों के मुताबिक परीक्षा का रिजल्ट 17 फरवरी को जारी किया जाएगा। हाँ जी फ्रेंड्स, 17 फरवरी का इसका रिजल्ट जारी हो सकता है, ऐसा मीडिया के अनुसार कहा जा रहा है। हमने इस पर भी आरआरबी के अधिकारी से बात की, उन्होंने इस तरह की खबरों को नकार दिया। उनका कहना है कि अभी रिजल्ट जारी होने में समय है, उम्मीदवारों की संख्या ज़्यादा है। आरआरबी अधिकारी ने कहा करीब 1.89 करोड़ लोगों ने परीक्षा के लिए आवेदन किया था, जबकि इस परीक्षा में 1.17 करोड़ उम्मीदवारों ने भाग लिया था। इतनी बड़ी संख्या में उम्मीदवारों का रिजल्ट जारी करना एक बड़ा काम है। हम नहीं चाहते हैं कि रिजल्ट में कोई गलती हो, लेकिन अगर मध्य फरवरी के हिसाब से देखा जाए तो परीक्षा के रिजल्ट तेरह फरवरी के बाद किसी भी दिन जारी किया जा सकता है फ्रेंड्स। तो ये था आपका railway group D के रिलेटेड जो रिजल्ट जारी होगा उससे रिलेटेड हमने ये वीडियो बनाया था फ्रेंड्स। जो तेरह फरवरी का रिजल्ट जारी होना होने वाला था, अब तेरह फरवरी के बाद किसी भी दिन रिजल्ट जारी हो सकता है फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स, ताकि जब भी हम इस तरह के वीडियो लेकर आते हैं आपके लिए यूट्यूब पे तो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाए फ्रेंड्स। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।